दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए हम लोग पहले एनालिसिस कर लेते हैं आज की अपनी इंट्राडे ट्रेड्स का और उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए मैंने किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा पहला स्टॉक HDFC life का था। इसे बाय करना था पाँच सौ उनहत्तर पर और शॉर्ट सेल करना था पाँच सौ इकसठ पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था पाँच सौ साठ पॉइंट सात पाँच पर और इसने हाई मारा पाँच सौ तिरसठ पॉइंट पाँच का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक में आपको बाय करने का मौका नहीं मिला होगा, क्योंकि इस स्टॉक को बाय करने के लिए बोला था मैंने पाँच सौ उनहत्तर पर। लेकिन दोस्तों, इस स्टॉक में आपको शॉर्ट सेल करने का अवश्य ही मौका मिला होगा। इसे आपको शॉर्ट सेल करना था पाँच सौ इकसठ पर और आपका पहला टारगेट पाँच सौ अट्ठावन का, दूसरा टारगेट पाँच सौ बावन का था। और जैसा कि अब आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये स्टॉक नीचे तक गिरा और इसने लो मारा 530 का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक ने बहुत ही अच्छे तरीके से अपने सभी टारगेट्स को अचीव किया और एक बहुत अच्छी ट्रेड साबित हुई। उम्मीद करता हूं कि इस स्टॉक में आप सभी लोगों ने बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा। और आइए अब देख लेते हैं आज का हमारा दूसरा स्टॉक टाटा पावर का था। इसे बाय करना था 228 पर और आपका पहला टारगेट 230 का, शॉर्ट सेल करना था 221 का। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये ओपन हुआ था 229 पर और इसने हाई मारा 230.55 का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक में बाय करने का मौका नहीं मिला होगा और इस स्टॉक ने लो मारा 225.9 का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक ने शॉर्ट सेल करने का भी मौका नहीं दिया, क्योंकि इसे शॉर्ट सेल करना था 221 पर और ये नीचे नहीं गया 225 से। तो उम्मीद करता हूं कि जिसने भी पहले स्टॉक में ट्रेड डाली होगी उसने निश्चित तौर पर प्रॉफिट बुक किया होगा और जिसने दूसरे स्टॉक के लिए वेट किया होगा उसे ट्रेड डालने का मौका नहीं मिला होगा। तो चलिए दोस्तों, टाइम को ना गवाते हुए देख लेते हैं कि कल के लिए मैंने किस स्टॉक को चुना है। लेकिन दोस्तों, उसके पहले मैं आप सभी को एक बात अवश्य याद दिलाना चाहता हूं, इंट्राडे ट्रेडिंग रूल्स को हमेशा फॉलो करिए और ख़ासकर इस टाइम की मार्केट में। मार्केट में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव हो रहा है, बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। आप सभी लोग जानते हैं जो लोग स्टॉक मार्केट से जुड़े हुए हैं, ट्रेडिंग करते हैं या इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो इस टाइम बहुत ही सचेत रहिए और अगर नहीं समझ आ रहा है चार्ट वाइज या फिर आपको प्राइस में मूवमेंट नहीं समझ में आ रहा है, आप नहीं एंट्री ले पा रहे हैं सही टाइम पर, सही टाइम पर एग्जिट नहीं कर पा रहे हैं, तो इस टाइम मार्केट से बाहर रहें।
कल का हमारा इंट्राडे का स्टॉक रहेगा कॉनकोर का। आप चाहें तो अपनी इंट्राडे की ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं। आप इसे बाय कर सकते हैं 602 पर, पहला टारगेट 606 का और दूसरा टारगेट 610 का। अगर ये स्टॉक गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं पाँच सौ नवासी पर और आपका पहला टारगेट पाँच सौ पिचासी का और दूसरा टारगेट पाँच सौ इक्यासी का। और दोस्तों इस स्टॉक में आपका स्टॉप लॉस रहेगा सिक्स पॉइंट का। तो दोस्तों अच्छे से ट्रेड डालिए और सही टाइम पर प्रॉफिट बुक कर लीजिए। कम प्रॉफिट हो, रोज हो और लगातार हो, इस रूल को आप फॉलो करिए। निश्चित तौर पर ही आप एंड ऑफ द मंथ या एंड ऑफ द वीक जब भी आप अपना पीएल कैलकुलेट करेंगे हमेशा ही प्रॉफिट में रहेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें डेली इंट्राडे ट्रेड्स के लिए। आप सभी से कल फिर मुलाकात होगी इसी समय पर, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।